हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हम कक्षा 10 के विज्ञान के जो वायरल प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को यहाँ पे इसका संपूर्ण हल देखेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे जो टेस्ट आपका हुआ था इसमें आपको समय डेढ़ घंटा का दिया गया था, जिसमें पूर्णांक आपका पचास नंबर का था। फ्रेंड्स, इसमें आपको जो प्रश्न पूछे गए थे भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान के सभी महत्वपूर्ण वायरल प्रश्न पूछे गए थे। फ्रेंड्स, ये जितने भी प्रश्न हैं इन्हीं प्रश्नों में से आपके 2024 के बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न बनेंगे। तो इस प्रश्न पत्र को पूरा यहाँ पे हल देखिएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको बहुविकल्पी के साथ साथ दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी पेपर में दिए गए थे, उन दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को भी पूरा यहाँ पे संपूर्ण हल देखेंगे। फ्रेंड्स, आप वीडियो का बस लास्ट तक देखिए, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में 95% तक आपको लाने से कोई नहीं रोक सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो आपका पहला प्रश्न पूछा गया था कि एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है, उसकी वक्रता त्रिज्या होगी। देखिए फ्रेंड्स, इस प्रश्न को और इसका, इस प्रश्न का जो आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से जिस, जिसका आंसर आपको पहले से पता हो उसका आप कमेंट में आंसर लिख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको फोकस दूरी यफ बराबर क्या बताए थे, इस बार बार प्रश्न करा रहे हैं कि जो फोकस दूरी होती है वक्रता त्रिज्या का आधा होता है। यहाँ पे फ्रेंड्स वक्रता त्रिज्या पूछ रहा है, तो यहाँ पे दो का त्रिज्या गुणा करेंगे तो क्या होगा, आर बराबर दो गुणे एफ हो जाएगा। यहाँ पे दो गुणे एफ का मान फोकस दूरी कितना दिया है बीस, तो बीस रख लीजिए। अब गुणा कर लीजिए बीस दूना के चालीस, तो कितना आया फ्रेंड्स आपका चालीस सेंटीमीटर। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट था, ठीक है। अब फ्रेंड्स चलिए दूसरे नंबर के प्रश्न को देखते हैं, इसका भी आंसर आप मिला लीजिएगा, टेस्ट दिए होंगे तो। देखिए क्या है कि किसी दर्पण के सामने किसी वस्तु को रखने पर उसका प्रतिबिंब वास्तविक उल्टा व आकार में कुछ छोटा बनेगा। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आपका दर्पण पूछा है, तो आपको कई बार बताए थे कि वास्तविक और उल्टा और आकार में जब छोटा बनता है तो वो केवल व केवल आपका अवतल दर्पण के द्वारा बनता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स आपका तीसरा नंबर का सवाल है, यह भी आपको प्रश्न पढ़ाते समय कई बार बताए थे फ्रेंड्स कि गाड़ी में पीछे का दृश्य देखने के लिए कौन सा दर्पण प्रयोग करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए गाड़ी के पीछे का दृश्य यदि आपको देखना है तो उसमें आप उत्तल दर्पण का प्रयोग करते हैं, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यह भी प्रश्न आपको कई बार रिपीट करवाए थे, बार बार बता रहे थे आपको फ्रेंड्स। देखिए आपका चौथा नंबर का जो प्रश्न पूछा गया था कि प्रकाश के लिए किस रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। तो फ्रेंड्स देखिए इस प्रश्न को आपको बताए थे कि बैगनी रंग जब कहेगा तो बैगनी रंग का प्रकाश का प्रकीर्णन जो होता है अधिक होता है। क्या होता है? अधिक होता है। सबसे कम पूछे तो लाल का होता है। किसका होता है सबसे कम? तो लाल का होता है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पूछा प्रकीर्णन सबसे कम किसका है, तो लाल का। तो इसका सही जवाब डी वाला होगा। इस प्रश्न को आप याद रखिएगा फ्रेंड्स, 2024 के पेपर में यह प्रश्न जरूर आएगा, ठीक है।
अब देखिए फ्रेंड्स, आपका पांचवा नंबर का सवाल है कि स्वास्थ्य आँख के लिए दूर बिंदु, ठीक है, इसको यहाँ पे पॉइंट को ध्यान देना था कि दूर बिंदु कितना होता है। तो फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, स्वास्थ्य आँख है तो उसका दूर बिंदु अनंत होता है, ठीक है। लेकिन यही सवाल आपका पूछता है कि स्वास्थ्य आँख के लिए निकटतम बिंदु या स्वास्थ्य आँख के लिए स्पष्ट वस्तु को देखने के लिए कितनी दूरी होनी चाहिए, तो 25 सेंटीमीटर होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे दूर बिंदु पूछा है तो अनंत बताएंगे, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स देखिए आपका छठवां नंबर का सवाल जो पूछा गया था टेस्ट में, छठवां नंबर का देखिए यहाँ पे क्या है कि एक अवतल लेंस की फोकस दूरी पाँच मीटर है तो इसकी क्षमता होगी। देखिए क्षमता P बराबर आपको फार्मूला क्या बताते, P equal to one upon F, बार बार बता रहे थे। ये किस में रहेगा, मीटर में, तो ये वाला फार्मूला लगता है। यदि सेंटीमीटर में रहेगा तो आपको क्या बताए थे कि P equal to सौ बटा के एफ कर लीजिएगा, ये सेंटीमीटर में फार्मूला हो जाएगा, ठीक है, यह फार्मूला बताए थे। अब देखिए यहाँ पे फोकस दूरी दिया है और क्षमता पूछ रहे थे, P equal to one upon F वाला लगाइएगा। जब यहाँ पे friends P equal to one upon F लगाएंगे तो देखिए यहाँ पे देख लीजिए, पहले आप देखिए यहाँ पे हल करा देते हैं आपको। एक बटा की एफ का मान कितना दिया, पाँच, भाग दे लीजिए फ्रेंड्स। जब भाग देंगे तो कितना होगा, जीरो दशमलव दो होगा। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए क्षमता का मात्रक डायोप्टर होता है, डी से दिखाते हैं, तो ये कितना हुआ, जीरो दशमलव दो डी हुआ फ्रेंड्स। लेकिन जो ऑप्शन में फ्रेंड्स आप देखेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन में क्या है, अवतल लेंस। अवतल लेंस की जो क्षमता होती है ऋणात्मक होता है, ये भी कई बार बताए थे, तो माइनस जीरो दशमलव टू डी होगा, तो ऑप्शन में ये बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। ये सभी प्रश्न आपको कई बार रिपीट करा चुके हैं फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देखते हैं आपका अगला प्रश्न जो है सातवां नंबर का। देखिए यहाँ सातवां नंबर का प्रश्न क्या है फ्रेंड्स, देखिए वायु में प्रकाश की चाल तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड है, तीन बटा के दो अपवर्तनांक वाले कांच में प्रकाश की चाल होगी। यह भी कई बार आपको प्रश्न फ्रेंड्स बताए थे। देखिए इस प्रश्न को आपको कैसे बताए थे एक बार बता देते हैं। देखिए अपवर्तनांक एन बराबर क्या होता है, सी अपन भी होता है, जहाँ सी जो होता है प्रकाश, वायु में प्रकाश की चाल, ये माध्यम में प्रकाश की चाल। देखिए अपवर्तनांक एन का मान दिया था तीन बटा के दो दिया था, यहाँ सी प्रकाश की चाल, देखिए वायु में प्रकाश की चाल कितना दिया था, तीन गुणे दस पे आठ, यहाँ पे तीन गुणे दस पे आठ कर लीजिए अपान भी। अब यहाँ पे कह रहा है कि कांच में प्रकाश की चाल, यहाँ भी का मान ज्ञात करा दे। देखिए भी को आप यहाँ पे तिर्यक गुणा कीजिए तो भी बरा कितना हो जाएगा, तीन गुणे दस पे आठ, और तीन बटा दो को जब इधर पक्षांतर करेंगे तो ये भिन्न पलट जाता है, दो बटा के तीन, तीन से तीन कट जाएगा तो कितना हो जाएगा, दो गुणे दस पे आठ हो जाएगा। यहाँ पे आप ऑप्शन में देख लीजिए दो गुणे दस पे आठ है कहाँ पे, तो ए वाला आपका सही जवाब था। फ्रेंड्स इसका आपको डिटेल में वीडियो पढ़ना है कि इन प्रश्नों को कैसे हल कर सकते हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके वहां से आप वीडियो को देख सकते हैं कि आपको पूरा डिटेल में बताएं प्रश्न को कैसे हल किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। आप वहां पे जाके एक बार ज़रूर देखिएगा। यहाँ पे आपको पेपर हल करा रहे हैं, इसी पे यहीं पे बता दे रहे हैं। डिटेल में यदि आपको देखना है तो आप जाके वीडियो के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। देखिए क्या है आपका आठवां नंबर पूछा था सवाल, किस रंग का विचलन अधिकतम होता है। देखिए फ्रेंड्स, जब विचलन पूछेगा अधिकतम तो बताएंगे आपका बैगनी का। किसका बताएंगे? बैगनी का विचलन अधिक होता है। और कम किसका होता है? लाल का। किसका कम होता है? देखिए कम आपको होता है लाल का, अधिक किसका होता है? बैगनी का। इस चीज़ को ध्यान दीजिए। अब यहाँ पे देखिए पूछा क्या है, विचलन अधिक होता है तो किसका अधिक होता है? बैगनी का। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। आपका अगला सवाल है नौवां नंबर का। देखिए फ्रेंड्स, जो टेस्ट में पूछा गया था, देखिए क्या है, किसी लेंस की क्षमता माइनस टू डायोप्टर है, इसकी फोकस दूरी कितनी है तथा लेंस किस प्रकार का है। देखिए यहाँ पे इसकी फोकस दूरी पूछा है। देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, यहाँ पे हल करके बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ क्षमता मतलब होता है P का मान दिया है, क्या दिया है? P का मान दिया है आपका कितना, माइनस दो दशमलव जीरो डायोप्टर, डायोप्टर को D से दिखाते हैं। यहाँ पे आपके लेंस किस प्रकार का है पूछा, इसकी फोकस दूरी। देखिए फोकस दूरी बराबर आपका फार्मूला कई बार बताया, अभी बताए थे फ्रेंड्स कि P equal to क्या होता है, वन अपान एफ होता है। P का मान कितना दिया है, दो दिया है, वन अपान एफ, एफ का मान ज्ञात करना है तो इसको पक्षांतर कर लेंगे। जब पक्षांतर करेंगे तो फ्रेंड्स कितना हो, टू गुणे एफ बराबर एक हो जाएगा, मतलब तिरिया गुणा करेंगे इधर तो एफ बराबर कितना हो जाएगा, एक बटा के दो, भाग देंगे इसका कितना होगा, जीरो दशमलव पाँच। ठीक है, अब यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए ये माइनस है, इसका मान जो आएगा फोकस दूरी किस में आएगा, माइनस में आएगा। किस में आएगा, माइनस में। और एक चीज़ ध्यान दीजिए कि ये किस में फार्मूला लगता है, ये मीटर में रहता है हमेशा। किस में रहता है, एक बटा के एफ लेंगे तो यहाँ पे मीटर रहता है। यदि सौ बटा के एफ का किए होते हैं तो सेंटीमीटर में लिखते हैं यहाँ पे, समझ में आ गया। तो यहाँ पे एफ किस में आएगा, मीटर में आएगा, यानी कि आया माइनस जीरो दशमलव पाँच मीटर आएगा। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स माइनस जीरो दशमलव पाँच मीटर आएगा तो माइनस ये दिखाता है फ्रेंड्स कि आपका लेंस किस प्रकार का है, जो कि यहाँ पूछा कि लेंस किस प्रकार का है, तो आपका लेंस जो होगा फ्रेंड्स अवतल लेंस होगा। कौन सा होगा, अवतल लेंस। इसका फ्रेंड्स आपको डिटेल वीडियो बनाया है, ठीक है फ्रेंड्स, आपको प्रश्नों का बहुत बाकायदे तरीका से, सिंपल तरीका से हल करा है, प्लेलिस्ट में आप जाके एक बार जरूर देखिएगा। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स आपका दसवां नंबर का सवाल है, ये पाँच नंबर का पूछा गया था टेस्ट में आपसे। देखिए क्या है कि पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस से बीस सेंटीमीटर की दूरी पर दस सेंटीमीटर लंबी एक पेंसिल रखी है। लेंस द्वारा पेंसिल के बने प्रतिबिंब की स्थिति एवं लंबाई ज्ञात करना है। ठीक है, तो ये दो चीज़ आपको ज्ञात करना है, ध्यान दीजिएगा। देखिए इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे, चलिए इस सवाल को लगाते हैं। देखिए पूरा बाकायदे फ्रेंड्स आप ध्यान से देखिए, इससे आप सवाल इन सवालों को सीख जाए। देखिए आपको जो सवाल है फ्रेंड्स यहाँ पर क्या क्या दिया है उसको लिख लेते हैं पहले। देखिए आपका सवाल जो दिया है इसको हल करते हैं, क्या होता है दसवां नंबर का सवाल, इसको पूरा हल कीजिए। देखिए क्या करेंगे, पहले पंद्रह सेंटीमीटर के फोकस दूरी दिया है तो यहाँ पे यह बराबर कितना दिखाएंगे, पंद्रह सेंटीमीटर।
ठीक है। और फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा आप यहाँ पे कौन सा लेंस है, तो लेंस को जब ध्यान देंगे फ्रेंड्स तो लेंस कौन सा आपका है, उत्तल लेंस। उत्तल लेंस के लिए फोकस दूरी क्या होता है, एक बार यहाँ पे देख लीजिए। उत्तल लेंस जब रहता है, चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं पूरा उत्तल लेंस। देखिए उत्तल लेंस रहेगा तो एफ का मान आपका प्लस में आएगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। फिर इसके अलावा भी का मान भी किसमें आएगा, प्लस में। यू का मान किसमें आता है, माइनस में। इसके अलावा जो आवर्धन यम बराबर किसमें आता है, माइनस में। तो इस चार पॉइंट को आप जरूर ध्यान दीजिएगा सवाल लगाते समय, उत्तल लेंस रहेगा तो। देखिए एफ का मान प्लस है तो यहाँ पे ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स सवाल में और क्या दिया है कि 20 सेंटीमीटर की दूरी पर, यानी यू का मान दिया है, यहाँ यू का मान लिख लीजिए, यू बराबर कितना है फ्रेंड्स, माइनस बीस सेंटीमीटर, ठीक है। फिर इसके अलावा देखिए कि 10 सेंटीमीटर लंबा एक पेंसिल रखा गया है, यानी वस्तु की लंबाई एच कितना दिया है, 10 सेंटीमीटर। वस्तु का हमेशा सीधा रखते हैं इसलिए इस, इसका मान प्लस में रहेगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पहले आपको भी का मान निकालना पड़ेगा इस सवाल को बताने के लिए कि देखिए क्या बताना है कि पेंसिल के द्वारा बने जो प्रतिबिंब की स्थिति क्या हो सकती है, उसकी लंबाई क्या होगा, तो यहाँ पे आपको भी का मान जो होता है निकालना पड़ेगा। तो देखिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पे पता है कि लेंस के लिए जो फार्मूला होता है, चाहे उत्तल लेंस हो चाहे अवतल लेंस हो, लेंस के लिए एक ही फार्मूला होता है, वो होता है वन अपान एफ बराबर one upon V minus one upon U होता है। अब यहाँ पे मान रख के हल कर लीजिए। देखिए वन अपान एफ का मान कितना है फ्रेंड्स, चलिए इसको पूरा आप हल करते हैं। देखिए एफ का मान दिया है पंद्रह, भी का मान ज्ञात करना है, माइनस वन अपान यू का मान कितना दिया है, माइनस बीस, ठीक है। देखिए एक बटा के पंद्रह है बराबर एक बटा के भी, ये माइनस माइनस क्या करेगा, इसको प्लस कर देगा, तो ये हो जाएगा बीस। अब फ्रेंड्स देखिए क्या करेंगे, अगला स्टेप इसको पक्षांतर करेंगे, एक बटा के पंद्रह, ये प्लस एक सौ बीस है, सॉरी दोस्तों एक बटा के बीस है, तो इसको पक्षांतर करेंगे माइनस एक बटा के बीस चिन्ह बदल जाएगा, एक बटा के भी हो जाएगा। देखिए अब इसको हल करेंगे तो एलसीएम लेंगे तो साठ आएगा, ठीक है। तो देखिए इसको हल करेंगे बिन के पंद्रह की इसमें भाग देंगे तो पंद्रह चौको साठ, बीस का बीस तिहाई कितना होगा, बीस तिहाई साठ, तीन के तीन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आया वन अपन भी, अब घटाइए तो एक बटा कितना होगा, साठ हो जाएगा, वन अपन भी होगा। अब तीन अगर भी का इधर करेंगे तो भी हो जाएगा, साठ का इधर करेंगे साठ सेंटीमीटर, साठ सेंटीमीटर आ गया फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स इतना आने के बाद इसका मतलब हुआ कि इसकी स्थिति क्या होगी कि प्रतिबिंब लेंस से देखिए, और प्लस देखिए यहाँ पे मान किसमें आ रहा है, प्लस प्लस आ रहा है, तो इसका मतलब होगा कि लेंस से प्रतिबिंब प्रतिबिंब लेंस से प्रतिबिंब 60 सेंटीमीटर की दूरी पर, दूरी पर, ठीक है, दूरी पर लेंस के दूसरे साइड, लेंस के प्लस आने का मतलब दूसरे साइड बनेगा, दूसरे तरफ, तरफ बनेगा, बनेगा। ये हो गया प्रकृति मतलब स्थिति क्या होगी, उसकी स्थिति पूछा है। देखिए यहाँ पे सवाल में उसकी प्रतिबिंब की स्थिति क्या होगी, सात सेंटीमीटर की दूरी पर लेंस के दूसरे साइड बनेगा। अब इसकी लंबाई ज्ञात करना है, तो देखिए लंबाई कैसे ज्ञात करेंगे, तो आपको आवर्धन पता होना चाहिए। देखिए आवर्धन का फार्मूला क्या होता है, यम बराबर एच डैश अपान एच बराबर, ठीक है, आपको होता है भी अपान यू होता है, ठीक है। इतना करने के बाद अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे एच डैश आपको ज्ञात करना है। ये जो एच डैश है आपका है प्रतिबिंब की लंबाई है, प्रतिबिंब की लंबाई, ये वस्तु की लंबाई। तो वस्तु की लंबाई देखिए सवाल में दिया है, कितना दिया है, दस सेंटीमीटर। कितना दिया है फ्रेंड्स, दस। यहाँ पे कितना रखेंगे आप, दस रख लेंगे बराबर। भी का मान कितना आया है साठ, यू का मान कितना है माइनस, देखिए यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड्स, दिखा देते हैं, यू का मान माइनस, ये क्या है यू का मान, यू का मान हमेशा माइनस में लेते हैं, बताए भी है। अब इसी को हल कर लीजिए, देखिए जीरो से जीरो कटेगा, दो एक दो तीन छः, तो एच डैश बराबर कितना होगा, तीन गुणा कर लीजिए, तो दस का करेंगे तो कितना हो जाएगा तीस, ये माइनस हो तो माइनस हो जाएगा इतना सेंटीमीटर। यानी कि आपका प्रतिबिंब की लंबाई कितना होगा, तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स लिखेंगे कैसे ऐसे पेपर में, यहाँ पे लिखेंगे प्रतिबिंब की लंबाई, प्रतिबिंब की लंबाई तीस सेंटीमीटर। और देखिए प्रतिबिंब की लंबाई तीस माइनस ये दिखाता है कि आपका प्रतिबिंब सीधा बनेगा कि उल्टा, तो तीस सेंटीमीटर कैसा बनेगा, माइनस आने का मतलब वो उल्टा बनेगा, कैसा बनेगा उल्टा। तो इतना चीज़ लिखना रहता है पेपर में फ्रेंड्स आपको, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। आपका ग्यारह नंबर का सवाल है जो पाँच नंबर का देखिए पूछा गया था। देखिए क्या है कि दूरदृष्टि दोष क्या है, इसके निवारण कैसे हैं, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स है 2024 के लिए, ये प्रश्न जरूर आएगा फ्रेंड्स। दूरदृष्टि दोष क्या है, इसके निवारण कैसे करेंगे। चलिए आपको दूरदृष्टि दोष के बारे में पढ़ाए हैं, लेकिन आपको एक बार बता देते हैं। देखिए फ्रेंड्स दूरदृष्टि दोष जो होता है इसमें क्या होता है कि दूरदृष्टि दोष में दूर की वस्तुएं आपको क्या होता है कि अस्पष्ट दिखाई देता है, लेकिन निकट की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देता है। तो देखिए यही चीज़ लिखा है कि दूरदृष्टि दोष वह दोष होता है जिसमें व्यक्ति को दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है, लेकिन निकट की वस्तु स्पष्ट नहीं दिखाई देती है, उसे कहते हैं दूरदृष्टि दोष। ये आपको बताए भी थे, ठीक है।
देखिए फ्रेंड्स, इसमें क्या होता है कि नेत्र का निकट बिंदु जो होता है 25 सेंटीमीटर से अधिक दूर हो जाता है। पुस्तक पढ़ने के लिए 25 सेंटीमीटर से अधिक दूरी पर रखना पड़ेगा। इसका देखिए फ्रेंड्स, आपको जब पढ़ाए थे तो इसका चित्र भी आपको बनवाए थे कि दूरदृष्टि दोष में क्या होता है कि जो आप दोष होता है तो ये जो होता है रेटिना के पीछे आपका प्रतिबिंब बनने लगता है, ठीक है, और वस्तु को 25 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाता है। वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के पीछे बनता है, ये आपको याद होना चाहिए, आपको बताया भी है। और फ्रेंड्स, इसके साथ यदि बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न पूछता है तो इसका कारण भी आपको पता होना चाहिए कि इस दोष के दो कारण हैं। वो कारण कौन-कौन सा है कि नेत्र लेंस की वक्रता त्रिज्या कम हो जाए जिससे फोकस दूरी बढ़ जाता है, ये कारण याद होना चाहिए। फिर इसके साथ दूसरा पॉइंट कि नेत्र लेंस तथा रेटिना के बीच की दूरी कम हो जाए और अर्थात नेत्र के गोले का व्यास कम हो जाए, ये आपको बहुत बाकायदे तरीका से समझा के पढ़ाए हैं फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, इसके निवारण के लिए आपको पता होना चाहिए, चलिए बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसका निवारण कैसे लिखेंगे कि दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। यदि पेपर में आता है तो इस प्रकार से लिखना होगा। फिर इसके साथ आप बोर्ड के एग्जाम में पेपर में लिख रहे हैं तो इस तरह इसका चित्र भी बना दीजिएगा, तो आपका पेपर में एक नंबर भी आपका एग्जामिनर नहीं काटेगा, ठीक है। तो ये था दूरदृष्टि दोष के बारे में। चलिए फ्रेंड्स, अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ से स्टार्ट होता है खंड ब, जिसमें रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे गए थे। देखिए फ्रेंड्स, जितने भी प्रश्न लिए गए इन्हीं प्रश्नों में से आपके 2024 के पेपर में 100% फ्रेंड्स आपके क्वेश्चन आने वाले हैं। तो इसमें आप एक परसेंटेज का भी अपने मन में डाउट नहीं रखिएगा कि इसमें से सवाल नहीं पूछेंगे, ठीक है, जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, अब रसायन विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण वैकल्पिक प्रश्न देखेंगे, फिर उसके बाद दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी जो पूछे थे आपको बताते हैं। देखिए पहला प्रश्न आपका पूछा गया था कि F E two O three plus A two A L, A L two O three plus two F E किस प्रकार की अभिक्रिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जब ध्यान से देखेंगे तो जो एल्युमिनियम है एफ ई को यहाँ से क्या कर रहा है, विस्थापित कर दे रहा है, इसका स्थान हटा दे रहा है। तो एफ ई क्या हो जा रहा है आपका, अलग हो जा रहा है। तो यहाँ पे इसको क्या कर रहा है, विस्थापित कर रहा है, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका विस्थापन अभिक्रिया। इसका, इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। इसके बाद देखिए दूसरा नंबर का प्रश्न है कि लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र क्या है। तो लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र याद रखिएगा P B N O three twice होता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर इसके अलावा तीसरा नंबर का फ्रेंड्स आपका सवाल है कि संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है। ये बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है, इसलिए 2024 के पेपर में यह प्रश्न जरूर आएगा, ठीक है। संगमरमर का रासायनिक सूत्र जो होता है सी एस सी ओ थ्री होता है, इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर इसके अलावा चौथा नंबर का फ्रेंड्स आपका सवाल है कि जंग का रासायनिक सूत्र क्या है। तो फ्रेंड्स इसको डायरेक्ट याद रखिएगा कि F E two O three dot X S two O होता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जंग का रासायनिक सूत्र F E two O three dot X S two O होता है। फिर इसके अलावा जो पांचवा नंबर का फ्रेंड्स आपका सवाल पूछा था Z N plus U S O four, Z N S O four plus U, इसमें देखिए फ्रेंड्स जिंक क्या कर रहा है कि कॉपर को इसके स्थान से हटा दे रहा है, यानी विस्थापित कर दे रहा है, उसका स्थान ग्रहण कर ले रहा है। देखिए यहाँ से कापर को हटाया है तो Z N C S O four हो गया है, कापर बाहर निकल गया है, तो ये क्या कर रहा है कि विस्थापन विस्थापित कर रहा है, तो ये भी आपका विस्थापन अभिक्रिया ही होगा। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछा गया था आपका पाँच नंबर का, जो कि समीकरण को संतुलित करना था। फ्रेंड्स देखिए समीकरण को संतुलित करने के लिए भी आपको एक पर्सनल वीडियो बना दी है, उसको भी जाके आप प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। देखिए क्या है, H two S O four plus N A O H N A two S O four plus H two O. तो फ्रेंड्स इसमें दोनों पक्षों में आपके परमाणु की संख्या बराबर करना रहता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हाइड्रोजन कितने हैं, दो है, यहाँ पे हाइड्रोजन एक, मतलब इधर तीन हुए, इधर हाइड्रोजन कितने हुए, दो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आप एन ए टू मतलब सोडियम कितना है, दो परमाणु है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, दो का गुणा कर देंगे। अब मिला के देख लीजिए, हाइड्रोजन दो और दो चार, दो चार गो हाइड्रोजन हो गया, एन ए दो है तो यहाँ पे एन ए दो हो गया, एस ओ फोर एक है तो एस ओ फोर एक हो गया, दो ऑक्सीजन है यहाँ पे आपके ऑक्सीजन यहाँ पे हो गया। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से ये क्या हो जाएंगे, आपके संतुलित रासायनिक समीकरण हो जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे कुछ, यहाँ पे दो हाइड्रोजन, दो के यहाँ पे गुणा करेंगे तब जाके होगा, दो दूना के चार हाइड्रोजन हुआ, अब चार हाइड्रोजन इधर और दो ऑक्सीजन इधर, तो दो ऑक्सीजन ये, तब जाके ये संतुलित रासायनिक समीकरण हुआ। अब दूसरा नंबर का जो सवाल पूछा था देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या था, M G C L two plus A G N O three M G N O three plus two A G C L, इसको बराबर कीजिए। देखिए सी एल टू यहाँ पे है तो यहाँ पे सी एल कितना है, यहाँ पे आपका सी एल एक है, तो यहाँ पे देखिए थोड़ा मिस्टेक हो गया था, यहाँ पे दो लिखना था ना। अब देखिए सी एल टू तो सी एल टू यहाँ पे है, ए जी यहाँ पे एक है तो यहाँ पे ए जी एक है, एम जी एक है तो एम जी एक है, एन ओ थ्री एक है तो एन ओ थ्री एक है। तो इस प्रकार से दोनों पक्षों में परमाणु की संख्या बराबर हो गया। यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, समीकरण संतुलित रासायनिक समीकरण कंप्लीट हुआ। ये पाँच नंबर का पूछा था और 2024 के बोर्ड के एग्जाम में इस प्रकार से प्रश्न पूछने वाले हैं। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे संक्षारण का सवाल पूछा गया था जो पाँच नंबर का था। चलिए इसके बारे में बताते हैं आपको। देखिए फ्रेंड्स संक्षारण के बारे में जो पाँच नंबर का पूछा था, संक्षारण के बारे में क्या लिखना था आपको, वह प्रक्रिया जिसमें धातु अम्ल, नमी तथा वायु से धीरे धीरे अभिक्रिया करके नष्ट हो जाता है, संक्षारण अभिक्रिया कहलाता है। यह एक विनाशकारी अभिक्रिया है। ठीक है, तो संक्षारण क्या होता है कि नमी की उपस्थिति में, अम्ल के और वायु की उपस्थिति में जब आता है कोई धातु तो वह धीरे धीरे गलने लगता है, तो उसे ही क्या कहते हैं, संक्षारण कहते हैं। इसकी परिस्थितियाँ क्या है, इसे भी आपको लिखना था। संक्षारण के लिए क्या परिस्थितियाँ हैं, नमी की उपस्थिति, वायु की उपस्थिति और अम्ल की उपस्थिति, इन्हीं तीनों की उपस्थिति के कारण आपका कोई धातु संक्षारण होता है। फिर इसके अलावा इसके उदाहरण को देखते हैं और इसके समीकरण को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे इसका देखिए आपको संक्षारण के बारे में पूछता है तो इस रासायनिक अभिक्रिया को आपको पेपर में लिखना सबसे अनिवार्य होता है। इस समीकरण को जरूर आप लिखिएगा, ठीक है। पूछता है तब भी पे पेपर में नहीं पूछता है, यदि संक्षारण के बारे में पूछता है तो रासायनिक अभिक्रिया आप पेपर में लिख देंगे तो एक भी एग्जामिनर नंबर नहीं काटेगा। देखिए क्या है, जंग लगने में होने वाली रासायनिक अभिक्रिया क्या है कि जब फोर ई मतलब आयरन जो होता है ऑक्सीजन और जल की उपस्थिति में जब आता है तो उस पर जो जंग लगता है उसका फार्मूला होता है F E two O three dot X S two O. इसको याद रखिएगा, ये बहुविकल्पी में बहुत पूछता है, ठीक है, इसको लिखना था। फिर इसके अलावा फ्रेंड्स संक्षारण से, देखिए आपको तो पेपर में यही तक लिखना था, लेकिन संक्षारण से क्या हानियाँ ये भी देख लीजिए साथ में। संक्षारण के कारण कार के ढांचे हुए, पुल हुए, लोहे की रेलिंग, जहाज, लोहे से बनी वस्तुएं आदि बहुत क्षति उसकी होती है। इसके अलावा आपका धन जो होता है बहुत ज़्यादा व्यय होता है। फिर इसके अलावा सब संक्षारण से बचने के उपाय क्या है? धातु की सतह पर पेंट अथवा ग्रीस का लेप करना, लोहे की वस्तु को पिघलने जिंक में डुबाना, विद्युत लेपन एक धातु पर दूसरी धातु पर परत चढ़ाना, विद्युत अपघटन क्रिया द्वारा धातु पर उसके ऑक्साइड की परत निर्मित करना, ये सभी इसके क्या थे, बचाव के उपाय थे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप सभी के टेस्ट पेपर का संपूर्ण हल आपको बता दिए फ्रेंड्स। इसी प्रकार से आप बोर्ड के एग्जाम में आपको लिखना रहता है। इसमें से मैक्सिमम सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम 2024 में आने वाला है। इस पेपर को एक दो बार जरूर हल करके आप बोर्ड का एग्जाम देने जाए फ्रेंड्स, ठीक है। अगला टेस्ट जब आप लोगों को कराएंगे तो उसका भी वीडियो बना के अपलोड कर देंगे। फ्रेंड्स यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें।